हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टू बाव एलेक्टिक यूटुब चैनल पिछले वीडियो में हमने देखा था फ्रिब लिंक सॉप्टेवेर को कैसे डॉनलोड करें अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर के वीडियो को देख लीजिए उस वीडियो का लिंक सीखेंगे जो माइख कंपनी क्रीट कैसे हैं और प्रोडॉक्ट एडिक कैसे करते हैं तो ज्छादा टाम देखना करते हुए वीडियो को अश्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम अपने इरुनbn Super Act to open करते आ और यहां पे पासवर्ड आपको डालना है तो डाल लेते हैं हम अपनों पासवर्ड और यहां पे कस्टमर डेम है तो कैंसिल करते हैं फिलाल cityम 활ار हो चुका है अब हम 3 डाट पे क्लिक करते हैं और मेंज़ेंट पे जाते हैं और यहां पे देखे, my company है इसमे my company पर click करते हैं क्योंकि हमें company set करना है ठीक है, company name जैसे shop name होता है shop का name या फिर कोई form है form का name तो यहाँ पर डालना है कम से कम आपको है जो name और country ये दोनों जो है, आपको select करना ही करना है हर हाल में, और बाकी आप नहीं भी करेंगे तो चलेगा, तो सबसे पहले हम अपना name को डाल देते हैं जैसे जो बावा एलेक्टिक YouTube चैनल है तो हम बावा एलेक्टिक ही डाल देते हैं यहाँ पर ठीक है, उसके बाद tax number यानि tax number जो होता है, वो GST number होता है तो उसको हम छोड़ देते हैं और यहाँ पर address डालते हैं, अपना, आप total fill कर लीजिए, ठीक है, हम address में डाल देते हैं अपना address पतना भीहर, उसके बाद हम zip code यानि कि pin code डाल देते हैं, और उसके बाद है city तो city भी डाल देते हैं इसमें पतना, और country में हम इंडिया डालते हैं, क्योंकि हम इंडिया से हैं तो इंडिया डालते हैं, और यहाँ फोन नंबर है, तो फिर फोन नंबर हम कुछ अलग ही डाल देते हैं, और email ID, swap का ही email ID जो है, वही डाल देते हैं, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, bank account नंबर बगेर है, आप यहाँ ड डालते हैं, ठीक है, इस प्रकार से आप डाल सकते हैं, उसके बाद देखिए, यहाँ पर एक save का option है, ठीक है, उसको आपको क्या करना है, save करना है, save के क्लिक करते ही, देखिए, यह साइड में आपको, company data successfully saved आ भी है, ठीक है, अब इसको close करते हैं, अब जो हम क्या करने वाल प्रोडक्ट हम एड करेंगे इस वीडियो में, देखिए, इन चार प्रोडक्ट हम ले लेते हैं, जैसे कि यह हो गया, 20 एमपेर सौकेट है, और एक 6 एमपेर 3 पिन टॉफ है, और यह 16 एमपेर 3 पिन टॉफ है, और एक iron कनेक्टर, यह चार प्रोडक्ट को हम आज इस वीड पे आपको क्लिक करना है, और management पे क्लिक करना है, और उसके बाद आप देखिए, यहाँ पे product पे क्लिक करना है, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं, new product है, आप इस पे क्लिक करके आप simply आप क्या कर सकते हैं, product create कर सकते हैं, ठीक है, और यहाँ पर group, तो मैं क्या करूँगा, ग्रूप बनाकर के प्रोड़क्ट जो है डालूंगा सबसे पहले मैं ग्रूप बना लेता हूँ ठीक है जैसे कि किनी किनी का क्या होता है लेक्ट्रिक और हार्डवेर दोनों होता ठीक है तो और बहुत सारा प्रोड़क्ट है जैसे कि एंकर का एसुसरीज हो गिया है तो मैं क करता हूं आंकर एसुष्रीज पहले बना लेता हूं क्योंकि प्रोड़क्ट जो चुछ किया था वो एंकर का था ठीक है उसके बाद सेव कर लेते हैं हमारा जो किया हुआ गूरूप बन चुका है ठीक है अब मुझे क्या करना है यहाँ पे न्यू प्रोड़क्ट पे क्लिक कर ना है ठीक है मैं यहाँ पे जैसे एंकर शिक्स एंपेर कैप्टल में डाल देते हैं ताकि अच्छा लगे थ्री पिन टॉप ठीक है उसके बाद कोड कोड आप डाल सकते हैं अपने मर्जी के हिसाब से 123 या फिर 101 ठीक है जो भी इच्छा हो तो मैं डाल देता हूं ठीक है उ बार्कोड क्या होता है आपके प्रोडक्त में एक जो है बार्कोड दिया हूए रहाता जैसे आपको दिखाते हैं यह से 40 एंपर distort का है कि आखेए हम सिर्फ दिखा रहे हैं ठीक है बार कोड क्या होता यह हुआ ऐसा थीक है इसको हम इसकेट करके उसमें डालते हैं जैसे यह छे एंपर का लिया मैंने और उसको डिल करते हैं स्कैन करने के बाद देखिए आटमेटिक आपको बार कोड में आ गया नम्ब्रिंग ठीक है सेल करने में इजी होता है ठीक है यूनिट ओप मेजर्मन्ट यानि किस चीज में आप इसको डिल कर रहेगा पीसेज में या फिर वोटल में बॉक्स में ठीक है तो हम पीसेज रहने देते हैं और यहां पर देखिए डिफोल्ट क्वंटिटी तो इसको मैं कहूंगा आप ही रखिए क्योंकि एक ही प्रोडक्ट जो यह प्रोडक्ट है कोई कोई जरूरी नहीं एक ही पीस लेगा दोपीस भी ले सकता तो इसको आप सिंपली क्या रखिए और प्राइस टैक्स में जाते हैं और यहां पर प्रैस डालते हैं deprived कितना में आपका खरदारी है तो मैं इसका जो खरदारी है साट रुपयए डाल देता हूँ ठीक है और मेक अब ऑर जले मारक पे इस फिरम परक्टम करते हैं 20 पर संट जो allowed है इसको आप off ही रखना है ठीक है क्योंकि आप डाल ही रहा है sale price कितना करना है तो फिर stock controller ठीक है उसमें recorder point कितना piece आप के हाँ आया है तो मेरे पास 10 piece आया है तो 10 piece डाल देते हैं और prevent quantity यानि एक piece कितना piece जब फिर आप invoice बनाए तो कितना piece वो sale हो फिर्स्ट में ठीक है और फिर lower stock burning यहाँ पर तो आप इसमें डाल सकते हैं lower stock कितना पर आ जाए तो फिर वो आपको warning दे दे ठीक है इसको on रखते हैं और इसमें डालते हैं एक piece ठीक है उसके बाद है image and color ठीक है इसमें आपको transparent है बहुत सरा है तो मैं transparent ही रखता हूं ठीक है और यहाँ पर एक कोई image चूच कर लेते हैं कोई एक नहीं मतलब three print top कहीं जैसे three print top मैं add कर रहा हूं तो ठीक है यह देखिए और उसके बाद देखिए आ गया मेरा और उसके बाद हम क्या करते हैं इसको save कर देते हैं तो एक product क्या हुआ मेरा वह add हो चुका है उसी प्रोड़क्ट से जो है कि दूसरा product add करते हैं ठीक है और न्यू प्रोड़क्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे second product हो गया मेरा जैसे हो गया anchor 16 amp 3 pin top पीन मेरा में पीन में पी जो है small था उसको capital कर देते हैं और इसको यहाँ पे बार कोड़ बार कोड़ है तो 16 amp 3 pin top है उसका बार कोड़ कर लेते हैं बार कोड़ करना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जब scan करके उसमें डाले गाना तो sell करने में easy होगा देखिए scan किया और यहाँ पे आ गया ठीक है उसके बाद unit of measurement में piece कर देते हैं और यहां पर देखे group में anchor accessories ठीक है default of कर देते हैं और यहां price price में हम यहां पर डाल देते हैं जो purchase price है 70 रुप्या और यहां पर 20% margin रखते हैं ठीक है उसके बाद stock में जाते हैं और यहां पर देखिए बीस पीस डालते हैं और प्रिफेंड में एक पीस लोई stock बार्णिंग में दो पीस कर देते हैं ठीक है और फिर image इमेज में वही three pin top डाल देते हैं और इसको save कर देते हैं अब देखिए हमारा दो प्रोड़क्ट add हो चुका है ठीक है है जो दो प्रोड़क्ट जो हमारा एड हो लेकिन एक चीजद देखिए जो ग्रूप है वह three pin top में यह प्रोड़क्ट ही है तो एंकर एकष्यूस निवसेलक्ट करते हैं और यहां पर ट्वांटी एम्पेर एस्पेस एंड बीश ए सोरी टेन एम्पेर सॉकट ठीक है और यहां पर देखिए कोड थ्री आगे आगे अटमेटिक अब जो इसका है बार कोड एसकैन करते हैं यह रहा बीश एम्पेर का इसको एसकैन करते हैं और यहां देखिए आगे ठीक है और यहां पर यूनिट ऑफ मेजरमेंट पीस कर देते हैं और ग्रूप में प्रोडक्ट स्लैस एंकर रेसे स्रीर और डिफॉल्ट कॉल्टिटिटी आफ कर देते हैं और प्राइस इसमें डालते हैं 80 रूपीज और मार्क अप जो है यहां पर 20 और यहां पर श्टॉक जो है करते हैं 20 पीस और प्रिफेंट कॉनिटिटी एक पीस और लोई स्टॉक में दो पीस और उसके बाद सेफ कर देते हैं क्योंकि इमेज जो है आप करते रहेगा क्योंकि हम सिर्फ दो प्रोडक्ट आपको देखा दिये हैं कैसे करना ठीक है यह द करनेक्टर ठीक है और यहां पर बार कोड फिर उसी परकार से एड़ कर लेना है यहां इसमें इसकान करके यह देखिए आरेन कनेक्टर है और इसमें देखिएगा छोटा साइकदम आपको बार कोड दिया हुआ तो इसको हम क्या करते हैं इसकान करते ही यहां पर आ गया ठीक और यहां पे अंकर रेसिसरे और डिफोल्ट को आउफ कर दते हैं और यहां पर प्राइस डाल देते हैं 70 रूपीज और फे 20 परशन ठीक है और आस्टॉक में जाते हैं और इसमें 10 पिस कर दते हैं और preferred quantity एक पिश और lowest stock में एक वन पिश ठीक है और image आप डाल ही सकते हैं आप ठीक है आप डाल लीजेगा हम सेव कर लेते हैं तो देखिए हमारा जो है चार प्रोडक्ट हमने successfully जो है अड़ कर लिया है प्रोडक्ट एड़ करना बहुत ही easy है आप आसानी से प्रोडक्ट एड़ कर सकते हैं तो फ्रेंट्स आज हमने देखा एरनियम सब्टवेर में प्रोडक्ट एड़ कैसे करते हैं तो फ्रेंट्स आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें